भारत और पाकिस्तान भिर सकते हैं टेस्ट में इंग्लेंड में जिया 18 साल बाद दोनों नजर आ सकते हैं टेस्ट खेलते हुए एक रोचक समीकरण आया है और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह का वो समीकरण हो सकता है जिया हम बात कर रहे हैं वर्ड टेस्ट कि वैसे देखा जाए तो इसके पहले दो पक्षी सिरीज का आयोजन भारत और पाकिस्तान में कई वर्सों से नहीं हो रहा है चाहें वह बार्डर पर लेकर तनाव हो या राजनीतिक मसलों पर या सुरक्षा के मुद्दों पर भारत और पाकिस्तान के बीच में अब तक वा परड़े के मैचे हो जाते हैं एशिया गप में मैचे हो जाते हैं नेकिन दो पक्षी सिरीज नहीं हुए ऐसे में एक समीकरन निकल के आ रहा है दोस्तों टेस्क में टेस्क की बात हम करें तो लाल बॉल से देखे हुए भारत और पाकिस्तान को 17 साल हो गये हैं तो ऐसे में क रिकेट के फैंस यह जरूर सोच रहोंगे कि कौन सा हो समीकरन है मैं आपको बताना चाहूंगा इस समीकरन की खास वज़ा है पहले हम बात करेंगे टीम इंडिया कैसे फाइनल में पहुंच सकती है पिछले दो फाइनल में अगर देखा जाया तो भारत वर्ल्ट टेस्ट च जीत से थोड़ा सा पीछे रह जाती है लेकिन अब तक अगर नजर डालें आकड़ों पर नौ मैच के बाद अगर पॉइंट्स की प्रतिशक की हम बात करें तो 68.52, 68.52 यानि कि काफी जादा है और पॉइंट्स टेबल पर नमबर वन पर हैं अभी उनके 10 मैच खेलने हैं औ और ये 10 मैच में बंगलादेश के खिलाब दो न्यूजिलेंड के साथ तीन और आस्टेलिया के दौरे पर पांच ट्रिस्क खेलने हैं ऐसे में कम से कम पांच जीत चाहिए और दूसरी टीमों के भी नतीजों पर नेवर रहना पड़ेगा लेकिन क्योंकि सफर अच्छा है तो आगे बढ़ रहे ही टीम और पहुंच सकती है अब बात करते हैं पाकिस्तान का सफर फाइनल में कैसे पहुंच सकते हैं इस समीकरण पर खास नजर डाले तो अभी तक पांच वह स्थान पर हैं प्रतिशत की बात करें पॉइंट्स को लेकर तो थर्टी सिक्स पॉइंट यहाली में देखिए पाकिस्तान का जो खेल में प्रोदर्शन रहा है वह बहुत बहतर तो नहीं रहा है टी-20 में और वंडे में लेकिन अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट यह चाहता है क्योंकि कम से कम टेस्ट में टीम अच्छी हो और इसको लेकर काफी बदलाव की जा र कैसी लगे वीडियो जरूर में बताएगा सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट देखें